प्रिय विद्यार्थियों, आज के वीडियो में मैं प्रमुख हिंदी के व्याकरण, श्रेष्ठ व्याकरण पर चर्चा करूंगा। कई बार बच्चे पूछते रहते हैं कि सर हिंदी व्याकरण के लिए कौन सी पुस्तक सही रहेगी, बता दीजिए। तो वो शायद कंपटीशन के स्तर पर पूछना चाहते हैं। तो कंपटीशन के स्तर पर तो व्याकरण बाज़ार में बहुत आ चुकी है, मतलब तरह तरह की व्याकरण आ गई है, तो उनमें से किसी को कम ज़्यादा आंकना मुझे अधिकार नहीं है। हाँ, आपको मैटर चाहिए पढ़ने के लिए, सामग्री चाहिए तो बहुत सारी गाइडें हैं, कोई भी एक या दो आप खरीद कर पढ़ सकते हैं। उनमें मैटर ज़्यादा है तो थोड़ी उनमें त्रुटियां रह सकती है, कई बार प्रूफ रीडिंग से भी त्रुटियां रह जाती है, चलो वो तो अलग बात है। एक माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान से प्रकाशित होती है हिंदी नवीन व्याकरण, नया संस्करण भी आ गया उसका, तो वो ठीक है, वो मतलब नपी तुली किताब कह सकते हैं उसको, नपी तुली, ठीक है। पर उसमें कंपटीशन के लेवल की इतनी पाठ्य सामग्री ज़्यादा नहीं है, कम है। मतलब आप ज़्यादा से ज़्यादा लोकोक्ति देखना चाहें, ज़्यादा से ज़्यादा मुहावरा देखना चाहें, ज़्यादा से ज़्यादा विलोम शब्द, ज़्यादा से ज़्यादा पर्यायवाची, इतना मैटर उसमें है नहीं, ठीक है। लेकिन वो समझने के लिए बढ़िया है, मतलब शॉर्ट एंड स्वीट है वो, ठीक है, जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान से प्रकाशित होती है, ठीक है। अब बात करते हैं हिंदी सीखने के लिए, व्याकरण जानने के लिए अगर आपको बुक चाहिए तो फिर मैं ये छह नाम आपके सामने है। हिंदी भाषा का व्याकरण, ये तो शुरुआती पुस्तक है एक, वैसे तो बहुत व्याकरण लिखी गई है, छह ही नहीं लिखी गई, बहुत ज़्यादा लिखी गई है, पर इनमें से मैंने कुछ छांटी है जो मैं मानता हूँ कि श्रेष्ठ है, मैं क्या सारी दुनिया ही मानती है। तो देखो, पहली हिंदी भाषा का व्याकरण, ये तो आप मतलब इतना महत्वपूर्ण नहीं मान सकते क्योंकि इसमें तो इतना है कि प्रश्न और उत्तर के रूप में बच्चों के लिए लिखी गई है ये, ठीक है, और ये कई साल स्कूलों में भी प्रचलित रही है, बस, और ज़्यादा सीखने के लिए इसमें कुछ नहीं है। फिर है हिंदी व्याकरण, जो 1920 में नागरी प्रचारणी सभा काशी से प्रकाशित हुई थी, इसके लेखक कामता प्रसाद गुरु है। बहुत ही श्रेष्ठ पुस्तक है ये, आधार स्तंभ है व्याकरण की। बाकी इनके बाद में जो व्याकरण लिखने वाले आए हैं, वैयाकरण है, तो उन्होंने इस पुस्तक का सहारा लिया है, ठीक है। तो श्रेष्ठ पुस्तक है ये हिंदी व्याकरण की। लेखक ने इस पुस्तक की भूमिका में लिखा है कि हिंदी व्याकरण की छोटी मोटी कई पुस्तकें उपलब्ध होते हुए भी हिंदी में इस समय अपने विषय और ढंग की यही एक व्यापक और संभवतः मौलिक पुस्तक है। इस पुस्तक की एक और विशेषता यह है कि इसमें नियमों के स्पष्टीकरण के लिए अन्य भाषाओं के प्रतिष्ठित और प्रामाणिक लेखकों के उदाहरण दिए गए हैं, जिससे इसमें कृत्रिमता का दोष नहीं आ पाया। हालांकि इसमें छंद, अलंकार, कहावतें, मुहावरे, उनको स्थान नहीं दिया गया। यह थोड़ा अंग्रेजी व्याकरण के ढंग पर लिखा गया है।
लेखक कामता प्रसाद गुरु इसमें और लिखते हैं कि हिंदी भाषा के लिए वह दिन बड़े गौरव का होगा जब हिंदी का व्याकरण अष्टाध्यायी और महाभाष्य के मिश्रित रूप में लिखा जाएगा, पर वह दिन अभी दूर दिखाई देता है। तीसरी जो पुस्तक मैं कोट करना चाहूँगा वो है राष्ट्रभाषा का प्रथम व्याकरण, जो उन्नीस सौ उनचास में लिखी गई थी पंडित किशोरीदास वाजपेयी द्वारा। श्रेष्ठ पुस्तक है ये भी बहुत ही। और मैं आपको एक जानकारी और दे दूं, पंडित किशोरीदास वाजपेयी को आधुनिक पाणिनि कहा जाता है, ठीक है। इन्होंने लिखा है कि कोई व्याकरण अंग्रेजी के आधार पर लिखी गई है तो कोई संस्कृत के आधार पर लिखी गई है, हिंदी के आधार पर हिंदी का व्याकरण है ही नहीं। हिंदी के राष्ट्रभाषा हो जाने के बाद विद्वानों का ध्यान इसके स्वतंत्र अस्तित्व की खोज पर गया। एक बात और बताऊं, इन्हीं पंडित किशोरदास वाजपेयी द्वारा एक और पुस्तक रची गई है व्याकरण की, वो बहुत ही श्रेष्ठ है, वो है हिंदी शब्दानुशासन, जो उन्नीस सौ सत्तावन में प्रकाशित हुई थी। बहुत महत्वपूर्ण व्याकरण है। इनके बाद नाम आता है एक और पुस्तक का व्याकरण का जो बहुत ही श्रेष्ठ है, आधुनिक हिंदी व्याकरण और रचना, जो उन्नीस सौ उनसठ में लिखी गई, प्रकाशित हुई और वासुदेव नंदन प्रसाद इसके लेखक हैं, ठीक है। इस पुस्तक के संबंध में डॉक्टर प्रभाकर माचवे ने लिखा है कि हिंदी में व्याकरण ग्रंथ जो स्टैंडर्ड माने जाएं बहुत थोड़े हैं। उन पुस्तकों में डॉक्टर वासुदेव नंदन प्रसाद की रचना मैं सभी दृष्टियों से सर्वांगपूर्ण समझता हूँ। स्वर्गीय रामचंद्र वर्मा, स्वर्गीय कामता प्रसाद गुरु और आचार्य किशोरीदास वाजपेयी के बाद डॉक्टर प्रसाद यानी वासुदेव नंदन प्रसाद का कार्य अत्यंत मूल्यवान और उपयोगी हुआ है। अब एक और पुस्तक का उल्लेख कर देता हूँ चलते चलते, वो है मानक हिंदी व्याकरण उन्नीस सौ इकसठ में लिखी गई रामचंद्र वर्मा द्वारा। इसमें लेखक ने खुद लिखा है कि इस पुस्तक का उद्देश्य विद्यार्थियों को बहुत ही सहज व नए मनोरंजक ढंग से हिंदी व्याकरण की जटिल व शुष्क बातों से परिचय करवाना है। इनमें छह में से तीन पुस्तक स्टैंडर्ड की है, बहुत ही। इनको एक दो तीन नंबर में डालना मेरे लिए असंभव है, तीनों ही श्रेष्ठ है। वो एक तो है हिंदी व्याकरण कामता प्रसाद गुरु, दूसरी है हिंदी शब्दानुशासन यानी किशोरदास वाजपेयी, इन्हीं की भाषा का प्रथम व्याकरण, ठीक है, और वासुदेव नंदन प्रसाद की आधुनिक हिंदी व्याकरण और रचना। इन तीन लेखकों की ये चार रचनाएं ही हिंदी व्याकरण के लिए विश्वसनीय है। शेष बाजार में प्रचलित पुस्तकों में मन मर्जी के भेद और उपभेद करके भ्रमित ही किया गया है। यह बात मैं नहीं, बहुत सारे बच्चे कहते हैं और मुझसे अक्सर पूछते रहते हैं कि कोई श्रेष्ठ व्याकरण बताइए। अब श्रेष्ठ व्याकरण मैं क्या बताऊं, स्वयं पंडित किशोरीदास जी ने लिखा है कि हिंदी के आधार पर हिंदी का कोई व्याकरण है ही नहीं। कोई तो अंग्रेजी के आधार पर लिखा गया, कोई संस्कृत के आधार पर लिखा गया।
कामता प्रसाद गुरु जी की तो इच्छा ही यही थी कि कोई उठे और पहल करे कि एक हिंदी का नवीनतम तथा विवाद रहित व्याकरण तैयार करे, जो अष्टाध्यायी और महाभाष्य के आधार पर हो। पर वह दिन अभी दूर है। ये कामता प्रसाद जी के शब्द हैं। अब मेरा भी यही मानना है कि हिंदी के आधार पर ही हिंदी का एक व्याकरण हो, ताकि पेचीदगियों से थोड़ा बाहर निकलें और बच्चे भ्रमित न हो। हिंदी का एक सरलतम व्याकरण हो। मैं सरलतम रखना चाहता हूँ, क्योंकि हिंदी का प्रचार प्रसार तभी बढ़ेगा जब हिंदी को सरलतम बनाएंगे, ताकि विदेशी भी हिंदी को ग्रहण करे और हिंदी का प्रचार प्रसार पूरे विश्व में फैले। यही मेरी इच्छा है। अगर आप भी इससे सहमत हैं तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद। जय हिंद। सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। जय हिंद, विजयी हिंदी।